हमें इंटीग्रेट करना है इसे, तो पहली चीज़ तो ये, क्या मैं इसे टी लेट करूँगा तो क्या ये कैंसिल हो जाएगा? तो आंसर है नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे लॉग एक्स है। अगर मैं इसे टी लेट करता हूँ तो क्या ये कैंसिल हो जाएगा? तो आंसर है हाँ हो जाएगा। चेक करते हैं जो मैंने कहा है कि वो सही कहा है कि नहीं। तो लेट करने वाले हैं हम एक्स प्लस लॉग एक्स को t on differentiating both side, तो एक्स को करो डिफ्रेंशिएट तो हमें वन मिल जाएगा, और प्लस लॉग एक्स को करो तो हमें वन बाई एक्स मिल जाएगा, एक्स का d x is equal to t का डी टी। ठीक है, तो यहाँ से मेरे पास डी एक्स की वैल्यू क्या मिल रही है, वो मिल रही है मुझे डी टी अपॉन में ये पूरा one plus one by x है ना, पुट कर दो इसमें। तो इसे कुछ मान लो ये हमारा आई है, तो जो हमारा नया आई आएगा वो क्या आएगा, integration x plus one by x, और इसे हमने टी माना है ना, ये टी का होल स्क्वायर लिखना पड़ेगा हमें यहाँ पे, क्योंकि टी की पावर टू हो जाएगी ना। और डी एक्स की वैल्यू क्या निकली हमारी, ये जो कि मेरी डी टी अपॉन में आ रही है one plus one by x. अगर एलसीएम लोगे तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, x plus one by x, ये वैल्यू आएगी। एलसीएम लिया मैंने, एक्स प्लस वन ओवर में एक्स, देखो ऊपर नीचे सेम सेम है, कैंसिल हो गया। तो क्या बचा हमारे पास, integration of t square d t. तो integration of t square d t क्या कैसे सॉल्व करेंगे, पावर में प्लस वन कर दो, two plus one three, divide में पावर टोटल पावर है वो लिख दो तो थ्री, और प्लस एक कांस्टेंट वैल्यू प्लस सी, ये हमारा आंसर आ गया। बस टी की वैल्यू पुट कर दो जो लेट की थी, हमने लेट किया था इसे एक्स प्लस लॉग एक्स को, तो एक्स प्लस लॉग एक्स की पावर थ्री, क्योंकि टी की पावर थ्री है, अपॉन में थ्री है तो अपॉन में थ्री प्लस सी, ये हमारा छोटा सा आंसर आ गया। ओके।